नमस्कार दोस्तों, मैं आप सबका चीर परीचेत दोस्त, आज पुन हुपस्थित हूँ दोस्तों, एक और नई और शर्ध ही लेकर के, एक और नया पेनी फीट का यूक है खजाना लेकर के आप सभी के लिए लेना आपको होगा, पर हम आपको बता सकते हैं दोस्तों की आप के लिए कैसे लाबकारी सावित होगा क्या आप जानते हैं रात को तकीए के नीचे लहसुन रखने से क्या होता है जी हाँ सही सुन आपने क्या आपको पता है कि अगर आप अपने तकीए के नीचे लहसुन रखकर सोते हैं तो क्या होगा हम सब ये जानते हैं कि लहसुन हमारी धर्ती पर सबसे स्वास्थ प्रद भोजनूं में से एक माना जाता है या कई सारे पोशक तत्वों से भरपूर होता है जो कि हमें बहुत सारे स्वास्थ लाब देता है इसलिए आपको लहसुन का सिवन हर रोज करना चाहिए दोस्तों जैसे कि हम सब जानते हैं कि लहसुन हमें कई बिमारियों से बचाता है जैसे कि लिवर की बिमारियां गंजेपन से और कई तरह की बिमारियों से हमें सुरक्षित रखता है लहसुन हमारी धमनियों को साफ रखता है और हमारे खुन को शुद्ध करता है जो काम और फ्लू से रहत देता है और कई अन्य बिमारियों में अत्यंत उपयोगी होता है लहसुन इन जिप्ट वासी पिरामिट्स का निरमार करते समय लहसुन को कच्चा चबाते थे इसके एंटिबायोटिक और और शधिय गुणों की वज़ा से लहसुन से हमें एलिसिन प्राप्त होता है जो कि लहसुन में सबसे शक्तिशाली यौंगिक माना जाता है लहसुन को मसल कर सेवन करने से इसकी शक्ति बढ़ जाती है और इसके विप्रित जब आप इसको पका कर खाते हैं तो आप इसके गुणों को नश्ट करते हैं दोस्तों इसी वज़े से लहसुन को मसल कर उसे 15 मिन्टों तक छोड़ दीजिए और फिर खाना चाहिए इसके दुरगंद को खत्म करने के लिए आप इसमें वनस्पति तेल और अजमूद भी मिला सकते हैं लहसुन को तकिये के नीचे रखने का फाइदा अब हम आपको बताते हैं चुकि हमने सोचा पहले कि आपको ये बता दें कि इसे खाने का क्या बेनिफिट होता है दोस्तों क्योंकि अमूमन हम खाना ज्यादा पसंद करते हैं क्योंकि हमारा चाय का भी बन जाता है दोस्तों शायद आपने सुना होगा कि कई लोग लहसुन को सोने से पहले अच्छी नीद के लिए अपने तक्ये के नीचे रखते हैं। कई लोग सौभाग्य के लिए अपनी जेब में रखते हैं। दुनिया में कई लोग लहसुन से अपने धूपदान और बरतनों को साफ करते हैं। नकारात्मक्ता को धूर करने के लिए इसी वज़ा से आपको लहसुन को अपने जेब में या अपने तक्ये के नीचे रखना चाहिए। इससे आपको अच्छी नीच मिलेगी और आपके आसपास के नकारात्मक्त उर्जा खतम कर देगा यह तो इस प्रकार से ऐसे लाबकारी होता है आपके लिए लहसुन दोस्तों इसके खाने के भी फायदे और अगर इसे आप साथ में रहते हैं तो भी फायदा दोस्तों जैसा क हमने बताया लेकिन पुनह आपके लिए हम एक बार रिपीट कर देते हैं संचेप लेंगवेज में कि अगर आप लहसुन खाते हैं इसके एंटिसप्टिक कुड़ों से आप बहुत लाव ठा सकते हैं जैसा कि हमने उपर आपको बताया इसके साथ साथ अगर लहसुन को आप अपने जेब में या अपने तकीए के नीचे रखते भी हैं दोस्तों तो आपको बहुत फायदा होने वाला है क्योंकि लहसुन जो है वो आपकी निगेटिव इनर्जी यानि कि आपके आस पास जो निगेटिव इनर्जी होती है उसे दूर करता है तो यह रहाज का हमारा ट टोपिक लेकर तब तक के लिए धन्यवाद